तो फ्रेंड्स अगर आप एक होम बेकर होना तो हर कोई एक्सपेक्ट करेगा कि आप हर तरीके के केक और पूरे कर पाऊगे और उसी के लिए हम सारी चीजें और तयारी भी रखते हैं पिर चाहे केक हो, कपकेक हो या फिर स्पेशल किसी इवेंट से रिलेटेड हेमपर बॉक्स तो आज मैं आपको सिंपल से कपकेक के बॉक्स से एक हमपर बॉक्स आप कैसे बना सकते हो, वो सिखाऊंगे और क्योंकि अभी फादर्स डे आ रहा है, तो कैसे आप इसमें केक, मफिन्स, वो भी मार्बल एफेक्ट वाले बना करके सेट कर सकते हो, वो भी बताऊंगे विद्पूरी, पैकिंग, और प्राइसिंग, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पसंद आती है, यूस्फन लगती है, तो लाइक शर जरूर कीजेगा, चानल पो नहीं है, तो चानल को भी सब्सक्राइब कीजेगा, यहां पर मुझे बनाना है फ्रेंड वैनिला प्रिमिक्स लिया, 90 ग्राम, उसमें डाला देर टेबल स्पूम ओल, फ्लेवर और अच्छे से बैटर बना करके लिया, चार इंची का बरतन, जिसमें सेट किया है, मैंने अर्डी का एको बेकिंग पेपर, जिसकी वज़े से के एक आसानी से दी मोल्ड हो जाएगा, अगर आपको यह पेपर लेना हो, तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, बैटर मैंने डाल दिया है, किक टिन में टैप कर दिया है, और अब हम अपने आठ मविन्स के लिए बना रहे हैं बैटर, तो फिर से फ्रेंड्स मैंने करीब एक कप भर कर के लिया, अपना हम मेट, थोड़ा सा दो टेबल स्पून एक्स्रा डाला है, तहीं कमना रह जाए, और पानी डाल करके, और अरेंज फ्लेवर डाल करके, मैंने इसका भी बैटर बनाया, यह और अरेंज फ्लेवर था, तो मैंने थोड़ा साना औरेंज कलर भी एट कर दिया, जिसे कलर आ जाए, और मुझे यह थोड़ा सा बिना फिलिंग वाले मफिन्स को बनाना था, मार्बल एफेक्ट दे करके, तो यह बैटर मैंने उसी साब से रेडी किया, अब फ्रेंड्स मैंने लिया अपना पेपर लाइनर, जिसको मैंने मफिन मोल्ड के अंदर सेट कर लिय नीचे मैंने थोड़े राइस डाल दिये, जिससे कि यह जले नहीं और इवन बेकिंग हो, और फिर आइस क्रीम स्कूपर की मदद से, मैंने दीरे-दीरे सभी के अंदर लगवग आधे तक बैटर को पोड़ कर दिया, एक साथ मेरे 6 मॉफिन्स बन रहे थे, तो मैंने 2 सिलि और 8 होगा, जो मेजरमेंट हो, वो बिल्कुल परफेक्ट पैठा, आपने ध्यान दिया होगा, मैंने बैटर में एक कप के साथ एक्स्टा थोड़ा सा प्रिमिक्स डाला था, वो इसलिए, ताकि मैं इसमें मार्बल एफेक्ट दे सकूँ, बस चॉकलेट फ्लेवर बैटर ब क्रीम नहीं होती है, उन्हें जनरली मुफिन कहते हैं, और मैं मुफिन बना रही हूं, क्योंकि इन ही के उपर में क्रीम लगाकर इनने कॉपकेक्स में भी रेडी कर दूँगी, ऐसे के इननर फिलिंग भी अगर आप करें, तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो बस यहां आपर देखो तिक्पिक से मैंने अलग-अलग तरीके के डिजाइन बना दिये हैं और देखेगा कि डिजाइन से कितने सुन्दर और अट्रेक्टिव इन पर डिजाइन बनेगी तो अपनी च्वाइस के आप से कोई भी डिजाइन बनाएगा मैंने बहुत सारे एक्जांपल्स आपको दिये हैं आपको एक लगे तो आप सभी में वो डिजाइन बना लो या फिर अलग-अलग भी बना सकते हो बड़ी ऐसे मैंने अपने केक को मफिन्स को इस सारी चीजों को अपने अगारों के ओटीजी में रख दिया है बेकोने के लिए करीब 25 मिनिट में ये सारी ची करेंगे केक बन जाएगा मैं अपनी क्रीम रेडी कर लेती है यहां पर केक के हिसाब से और मुफिन के हिसाब से हम क्रीम रेडी करेंगे तो करीबन मैंने लिए 300 ml क्रीम और इसको विप करने के लिए आज में यूज कर रही हो अपने अगारों का ये स्टैंड मिक्सर और चाहिए आप प्रोफेशनल लेवल पर काम करना चाहते हो इसे आप ले सकते हो मैं इसे बहुत सालों से यूज कर रही हूं काफी अच्छे इसके रिजल्ट है और इसका ऑनलाइन परचेस लिंक इसी वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में आप जाके चेक आउट कर सकते हो तो करी आठ मिनट में फ्रेंड्स देखिए मेरी फर्स क्लास एकदम स्टिफ पीक वाली क्रीम जो है रेडी हो गई है तो इसकी जो बीटर अटा देते हैं और इसी से अपनाब आगे काम करेंगे और क्रीम का टेक्शर भी आप देख सकते हैं बहुती स्मूथ है स्टिफ है तो आप आराम से काम कीजिए जब हाई पावर के वाट से किसी भी मशीन या बीटर से आप क्रीम करते हैं तो उसके रिजल्ट भी काफी अच्छे रहते हैं क्रीम लंबे समय तक मेल्ट नहीं होती है तो जरूर परचेस कीजिएगा तो हमारा केक भी रेडी हो गया है मैंने से दीमोल कर लिया ठंडा कर लिया और अब हम इसकी प्लेयर को कट करेंगे तो फ्रेंड्स हमें केक इस साइज का बनाना है कि वह हमेरे हम पर बॉक्स में भी अच्छे से फिट हो जाए तो मैंने टॉप जो डॉम शेप होती उसको हटा के लेयर को एक को दो पार्ट में ही ड बहुत जादा ना भड़े और इसका वेट भी 300 ग्राम से बहुत जादा ना आए वैसे तो उन्होंने 200 ग्राम का केक बोला था बट हम होंबेकर हैं हम हमेशा थोड़ा से एक्स फ्राई देते हैं यहां पर 300 ग्राम के करीजी केक बन जाएगा तो अब मैंने एक लेयर में अपने लिस्ट दिजे और आपके घर तक वो आपका सामान जो है पहुंचा देगी तो हम हम बेकर्स को तो बस यही चाहिए कि हमें कहीं भार ना जाना पड़े ताकि टाइम बेस ना हो और बढ़िया क्वालिटी का सामान हमें हमारे घर तक देजाए मैं तो यही करती हूँ आप भी यही कीजेगा बस थोड़ी थोड़ी क्रीम लगा करके जो केक है उसकी क्रम कोटिंग मैंने कर लिया है और फिर इसके बाद हम इसकी फाइनलाइसिंग करके इस पर थोड़ा सा ब्लू कलर का एफेक्ट देंगे और इसकी डेकुरेशन करेंगे तो फादर्स डे पर कर लगा तो और अप उसे घीला करेंगे तो यह पर परिशानी न ही आएगी तो मैंने कीजी वाइट केलर जाएगे लिया किक पूरी देलाइसिंग कर लिया जुरी जार लिएहाँ क्रेंग क्रेंगे अबस्क्रा बूझ झानिक्टि हुए छाइक्ट रहे साथ किरू भी और पर पहले पैलेट नाइफ से थोड़ी क्रीम को समझ कर लीजे और फिर हलके हाथों से टर्न टेबल को घुमाते हुए स्क्रैपर की मदद से आप इसकी फाइनलाइसिंग कर सकते हैं और अगर आपकी क्रीम बहुत स्टिफ हो प्रीम में एकदम फटा फटा टेक्शर आरहा हो ब लिक्विट कलर, जबी भी आपको साइड में शेडिंग करनी हो अब लिक्विट कलर यूज कीजिए इसे टेस्ट भी खराब नहीं होता, कलर भी कम लगता है और शेडिंग भी अच्छी होते हैं तो देखें, मैंने ब्लू कलर का जो लिक्विट कलर है वो स्क्रैपर पर लि पैटर्न बना रही हूँ ताकि कोई भी ब्लू का इफेक्ट मेरे टॉप केक पर ना आए इसके उपर डेकोरेशन करने के लिए मैंने लाइट ब्लू और नेवी ब्लू कलर की दो शेड की क्रीम बनाई और उनको भर लिया मैंने पैपिंग बैक में जिसमें मैंने दो अलग अलग तरीके के चोटे साइस के स्टार नॉजल लगाए क्योंकि केक चोटा है ना तो बड़ा नॉजल अच्छा नहीं लगेगा और फिर इन दोनों के नॉजल की मदद से हम इसके उपर डिजाइन करेंगे तो यह देखिए पाइपिंग बैक में मैंने किस तरीके से क्रीम को बढ़ा है वैसे आप ग्लास वगरह में रखके पाइपिंग बैक को ऊपन करके भर सकते हैं बट जब काम चल रहा होता है ना किसी होंबेकर का तो यह सब ध्यानी नहीं रहता है और जो समय जो सही तरीका आप फास्ट जो काम कर देना वही तरीका समय आता है तो यहां पर देखिए दो अलग अलग नॉजल लिए हैं एक है नूर 46 और एक है सिंपल नूर 11 बस अब इन भी ब्लू कलर से भी रोजेट बनाएंगे जैसा कि आपको पता है मैं दोपेर ढ़ाई बजे से अपने इसी में चैनल तारा मतु की रसोई पर फ्री ओफ कॉस्ट लाइफ क्लासे देती हूं जिसमें मैं बेकिंग, बहुत सारी चीज़े, ब्रेट, डोनट, केक से अगर आप चाहें फ्यूजर में देखना तो आप थोड़ी सी मेंबर्शिप दे करके आप इन क्लासे को बाद में भी देख सकते हैं, में बरशिप वनमंत के लिए होती है, अगर आप यह लेना चाहते हैं तो एक बार लाइफ क्लासे में आए, आपको पूरी जानकारी मिल और इस तरीके से आप बिना कोई ओनलाइन क्लास का खर्चा किये, फ्री ओफ कॉस्स बहुत सी चीज़े सीख सकते हैं, तो जरूर से जरूर आईएगा दोपर ढ़ाई बजे तारा मदू की रसोई यूट्यूब चैनल पर, यहां पर देखिए मैंने गैप्स में भी नेवी बना लूँगी, ताकि कोई याप है, तो फिल हो जाए, यहां पर ब्लू से भी, नेवी ब्लू से भी, मैंने डेकॉरेशन कर दी है, और केक सौच में बहुत सुन्दर लग रहा था, यह बंटो केक में नहीं आएगा, क्यों इसो ग्राम से उपर है, और यह नॉर्मल केक्स क आप इने बोल सकते हैं, यह हमपर बॉक्स में काफी क्यूट और बढ़ी अलगते हैं, नीचे के लिए ना, मैंने जो बोल लिया है, वो है करीब 5 इंची का, तो केक रेडी अल्मोस्ट हो गया है, नीचे थोड़ा सा मैंने सौचा बार बना देती हूँ, तो नेवी ब्लू क क्रीम बची है, उससे हम अपने ये कपकेक्स को डेकुरेट करेंगे, वैसे कपकेक्स कहना इने ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि इंदर फिलिंग भी नहीं किया है, तो आप ऐसा कर सकते हैं, तो उसके लिए मैंने मार्बल फ्लेक्ट दिया, ताकि उनको थोड़ा अच्छा कर रही हूं, तो आप अपने next father's day के order में क्या बनाने माले हैं, मुझे जरूर कमेंट कीजेगा, अगर मेरे चानल से कोई design आपको पसंद आती है, तो भी आप बना सकते हैं, और बना करके आप उसकी photograph वगरा, मेरे instagram id पर जिसका नाम है तारा मुदुकी रसुई, उस पर शे माईनी हमारे cupcakes की हो गई है, बढ़िया से तयार, और final test देने के लिए मैंने दुनों नॉजल्स को ले करके ना, जगे-जगे पर flowers चोटे-चोटे और बना दिये हैं, ताकि कहीं से भी cake बिल्कुल विजिबल ना हो, और cake बनने के बाद, friends, फ्रिज में अचे से सेट हो गया मैंने डाल दिये, आप चाहों तो स्प्रे कर सकते हो, ऐसे ही मैं cupcakes के ओपर भी ये sprinkles डालूंगी, तो कुल मिला के हमारा light blue, navy blue और white के combination में ये hamper box की डिजाइन है वो रेडी हो जाए, ये हमारे cupcakes थे वो भी रेडी है, इनको भी मैंने फ्रिज में रखके सेट कर लिया और य और सेंटर से ना उसके मैंने कटिंग कर दिये, मैं इस कटिंग के पार को शूट नहीं कर पाई, तो आपको सिर्फ कटिंग करनी है, नीचे लगा दीन है सेलो टेप, जिससे ये जो केक है, जब आप उसे सेट करें तो वो हिले नहीं, मूब ना हो, आप चाहों तो डबल को एक साइट में कर सकते हो, बट मुझे सेंटर में ठीक लगी जिजाइन, तो मैंने सेंटर में किया, फ्रेंड्स, कुछ-कुछ क्लिप्स मिस हो जाती है, क्योंकि ओनलाइन ये लाइव चल रहा होता है, उसमें शूट करके आपको वीडियो प्रोवाइट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो मेरे बच्चे हैं घर में, ट्राइपोर्ट पर क्योंकि लाइव चल रहा होते हैं, तो जैसा थोड़ा बड़ शूट कर देते हैं, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ताकि जो लाइव क्लास से सेटेंड नहीं कर पा रहे हैं, मेंबर्शिप नहीं प्रवाइड करती हूँ, ताकि आपका कुछ भी पार्ट मिसना हो, वीडियो को लाइक और शेयर जरू कीजेगा, चैनल पर नहीं है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा, ताकि आगे भी मैं इस तरीके से नए-नए कॉंसेप्ट के डिजाइन सिखा सकूं, बता सक किसे रेडी, आपको यह डिजाइन आइडिया कैसा लगा, जरूर कमेंट कीजेगा, और जैसे मैंने बताया, फ्री ओफ कॉस्स, जो लाइफ क्लासेज आती हैं, उनमें जरूर आइएगा, ऑनलाइन क्लासेज की जान कर लिने चानते वो भी लीजेगा, हम मिलेंगे नेक्स विजिये वी हईगे, तिल देन बाइए, तेक कयरे, जरू है, ठीप यह तरीज को यह ओशब हैं, आपके लिख सेटी संथाइए, पर डिदमरोड आए, किसे रचीं काल सुझाए हैं, जरूर के लिख सका यह तिल वह बस्त भान सेटीगे तिल सिजन, इससमें सेसादित बता